Hello everyone, this is Shweta Pandey. Welcome to Step Up Academy. Students, आज के सेशन में हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक और फंडामेंटल राइट। जैसा कि मैंने आपको बताया था, हमारे Indian Constitution में काफी सारे fundamental rights दिए गए हैं सिटीजन्स को, जो गवर्नमेंट ट्रेसपास नहीं कर सकती है। काफी सारे राइट्स हम डिस्कस कर चुके हैं। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं आर्टिकल नंबर 29 एंड आर्टिकल नंबर 30। तो क्या कहते हैं ये दोनों आर्टिकल्स, ये हमें पता चलेगा टॉपिक देखकर। तो आइए जल्दी से देख लेते हैं टॉपिक क्या है हमारा। क्लास सब्जेक्ट तो political science class 11 chapter number 2 rights in the Indian constitution, और टॉपिक है Cultural and Educational Rights. तो Indian Constitution में आर्टिकल नंबर 29 और 30 में एजुकेशनल और एक तरीके से Cultural Rights दिए गए हैं। ठीक, यहाँ पर आर्टिकल नंबर 29 में बताया गया है कि माइनॉरिटी को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। ठीक है, वो एजुकेशन के लिए गवर्नमेंट एक इंस्टीट्यूशंस में जा सकते हैं और पढ़ सकते हैं। आर्टिकल नंबर 30 कहता है कि माइनॉरिटी ग्रुप अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सेटअप कर सकते हैं। एजुकेशन के साथ साथ कल्चर, लैंग्वेज की भी हम बात कर रहे हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं सेशन को और ये देखते हैं कि Cultural और Educational Rights हमें किस तरीके से दिए गए हैं, गवर्नमेंट को कैसे लिमिट किया गया है और माइनॉरिटीज एक्चुअल में कौन होते हैं। ठीक, तो अब स्टार्टिंग हमारी यहाँ से होती है कि जब भी हम इंडियन सोसाइटी की बात करते हैं, अगर हम भारत के समाज की बात करें तो कैसा है समाज, यहाँ पर सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी है। जैसे ही अगर मैं आपसे कहूँ भारतीय समाज, तो आपके माइंड में भी एक इमेज क्रिएट होगी और वो इमेज आएगी किस चीज़ की, डाइवर्सिटी की। डाइवर्सिटी मतलब यहाँ पे tradition, culture, language, religion basis पर काफ़ी सारे सेक्शंस हैं सोसाइटी में। ठीक, यहाँ से एक चीज़ ये क्लियर होती है कि इंडिया में मोनोलिथिक सोसाइटी नहीं है। अब मोनोलिथिक सोसाइटी क्या होती है, तो मोनोलिथिक जो है ये अगर हम बात करें इस वर्ड की तो ये दो वर्ड से मिलकर बना गया है, एक मोनो और लिथिक। ठीक, तो मोनो का मतलब क्या है, मोनो का मतलब है वन, ठीक है, और लिथिक मतलब क्या होता है, स्टोन। तो यहाँ पे मोनोलिथिक सोसाइटी वो सोसाइटी होती है जहाँ पे सबसे ज़्यादा रिजिडनेस है। ठीक है, रिजिडनेस मतलब कोई भी चेंजेस नहीं करना चाहते हैं और इसी के साथ साथ ये किसी भी आइडिया को एंट्री नहीं देते हैं। ये होती है मोनोलिथिक सोसाइटी। अब आप ये बताओ, क्या Indian Constitution में या इंडियन सोसाइटी की हम बात करें, भारत के समाज की बात करें, तो क्या यहाँ पर मोनोलिथिक सोसाइटी है?
आप अपने आसपास देख के बताइए, क्या हम बहुत ज़्यादा रिजिड हैं या फिर हम हर एक चीज़ को एक्सेप्ट करते हैं, हर एक सोसाइटी को, हर एक सेक्शन को? कोई भी आइडिया को क्या हमारे यहाँ एंट्री नहीं दी जाती? बिल्कुल दी जाती है। तो ये बता रहे हैं कि मोनोलिथिक सोसाइटी तो बिल्कुल भी नहीं है, डाइवर्सिटी है, ठीक। अब हम ऐसी सोसाइटी में रह रहे हैं जहां पे सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी है, ठीक। चाहे हम इंडिया की बात करें नॉर्थ से लेकर साउथ, ठीक, या हम बात करें वेस्ट से लेकर ईस्ट तक की, तो जिस तरीके से क्लाइमेट भी चेंज है ना, उसी तरीके से ट्रेडिशंस भी अलग-अलग हैं। साउथ में हम यहाँ पर तमिल, तेलुगु हर एक चीज़ देख रहे हैं, रिलीजन हो चाहे कल्चर हो, ट्रेडिशन हो। नॉर्थ में कुछ अलग है, वेस्ट में अलग है, ईस्ट में अलग है। तो वास्ट डाइवर्सिटी है, सबसे पहले तो ये ध्यान रख लो। अब ऐसी सोसाइटी जहाँ पर सबसे ज़्यादा डाइवर्सिटी है, वहाँ पे एक चीज़ और होगी, और वो ये होगी कि social sections which are small in numbers compare to some other groups. अब यहाँ पे हम ये बात कर रहे हैं कुछ ग्रुप्स तो बहुत बड़े होंगे और कुछ छोटे-छोटे ग्रुप्स भी होंगे, ठीक है, मतलब स्मॉल सेक्शंस भी होंगे। डाइवर्सिटी मतलब ये नहीं है कि हर जगह पर जो सेक्शन है वो मेजॉरिटी में ही रहे, कहीं-कहीं पर सेक्शंस माइनॉरिटी में भी देखने को मिलते हैं। एक बार अच्छे से समझिएगा। In such a society that is full of diversity, ऐसा समाज जहां पर पूरी तरीके से सिर्फ डाइवर्सिटी है, there would be social sections which are small in number. कुछ सोशल सेक्शंस होंगे जो नंबर्स में बहुत कम होंगे compare to some other groups, ठीक। If a group is in minority, will it have to adopt the culture of the majority? अब यहाँ पे हमसे ये पूछा गया है कि देखो, हम सभी जानते हैं, हम क्या कहते हैं कि जो नंबर में ज़्यादा है, जो ग्रुप ज़्यादा बड़ा है वो ज़्यादा डोमिनेटिंग हो जाएगा, और जो माइनॉरिटी में है या जो नंबर में कम है ग्रुप में मेंबर्स, मान लो इस ग्रुप में तीन चार मेंबर हैं, ठीक है, इसमें साठ सत्तर और इसमें लगभग पाँच सौ हैं। तो ये कह रहे हैं कि अगर ये माइनॉरिटी है, ये क्या है, ये माइनॉरिटी है, और ये क्या है, मेजॉरिटी है। तो ये कह रहे हैं कि क्या ऐसी सोसाइटी जहां पर माइनॉरिटी भी है मेजॉरिटी भी है, तो माइनॉरिटी को क्या मेजॉरिटी का कल्चर फॉलो करना पड़ेगा, या फिर माइनॉरिटी को भी राइट दिया जाएगा कि उनका जो कल्चर है उन्हें वो सिक्योर करके रखें, उन्हें एक तरीके से और एक्सप्लोर करें और उसके लिए कुछ स्टेप्स उठाएं, क्या ऐसा हो सकता है? तो क्वेश्चन ये पूछा गया है कि अगर माइनॉरिटी में ग्रुप है तो क्या इसे मेजॉरिटी का कल्चर अडॉप्ट करना पड़ेगा? आपको क्या लगता है, बताइए जल्दी से। देखो, अब जैसे class 11 की हम बात करें तो हमसे ना ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं पूछे जाएंगे कि Cultural और Educational Rights कौन से आर्टिकल में दिया गया है। हमसे ये क्वेश्चन पूछे जाएंगे और इसको हम एनालाइज करके लिखेंगे और हम एनालाइज तब कर पाएंगे जब हमारे फैक्ट्स स्ट्रांग हो, हमें ये पता हो कि Indian Constitution क्या कह रहा है इस बारे में, और फिर उसके बाद हम हर एक चीज़ को समझेंगे और आंसर लिखते जाएंगे। अब ये कह रहे हैं कि हमारे संविधान ने एक चीज़ को माना या उसमें भरोसा रखा, बिलीव किया, और वो ये कि अगर हमारे यहाँ पर डाइवर्सिटी है तो हमारी डाइवर्सिटी जो है उसे हमें हमारी कमज़ोरी नहीं बनाना है, वो हमारे लिए स्ट्रेंथ है। ये Constitution में एक तरीके से बिलीव दिखाया गया है। और Constitution believe that diversity is our strength, ठीक। देयरफॉर इस वजह से अब ये हमारी स्ट्रेंथ है और कहीं ना कहीं तक इसके लिए हमें क्या करना है, काफ़ी अच्छे से वर्क करना है। और जब फ्रेमर्स ने Constitution बनाया था, मेकर्स ने, तो उन्होंने हर एक चीज़ को ध्यान रखा, जैसे कास्ट को, जेंडर को, ठीक उसी तरीके से माइनॉरिटी पर भी सेम इक्वल एक तरीके से फोकस किया गया। और इसी के साथ एक फंडामेंटल राइट बनाया गया, और वो ये कि right of the minorities to maintain their culture. ये कह रहे हैं कि यहाँ पे जो मेजॉरिटी है उसका कल्चर अडॉप्ट नहीं करेगी माइनॉरिटी, अगर मतलब फोर्सफुली नहीं कर सकती, और वो क्या करे, अपने कल्चर को बनाए रखने के लिए, मेंटेन रखने के लिए हम उसको फंडामेंटल राइट देते हैं। इसलिए आर्टिकल नंबर 30 कहता है कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस भी सेटअप कर सकती हैं माइनॉरिटीज़, ताकि उसको आने वाली जनरेशन्स को क्या कर सकें, सिखा सके, समझा सके और इनका कल्चर हमेशा बना रहे। मतलब मान लीजिए ये एक, एक पर्टिकुलर माइनॉरिटी है, कोई भी ग्रुप हो सकता है, अब ये चाहें तो अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सेटअप करें और यहाँ पे ये आने वाली जनरेशन्स को इसके बारे में सीखे, सिखाएं, समझाएं और इसको आग ऐसी तरीके से हमेशा के लिए इसको चलाते रहें। ये चीज़ हमें समझाई गई है। तो ये जो फंडामेंटल राइट हैं वो इसीलिए दिए गए हैं कि आप अपने कल्चर को मेंटेन करके रख सकें। और लास्ट में ये बताया गया है जो माइनॉरिटी स्टेटस है वो सिर्फ रिलीजन पर ही डिपेंडेंट नहीं है। मतलब ये नहीं है कि सिर्फ मुस्लिम, सिख, क्रिश्चियन सिर्फ यही माइनॉरिटीज़ होंगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। माइनॉरिटी की थिंकिंग एक तरीके से और भी है। तो माइनॉरिटी मतलब क्या, एक तो हमने ये पढ़ लिया कि जहाँ पे एक तरीके से रिलीजन है स्मॉल सेक्शन में, वो माइनॉरिटी हो गई। इसी के साथ साथ लैंग्वेज, ठीक, लैंग्वेज के बाद और क्या दिया है हमको, कल्चर, ये भी सारी चीज़ें माइनॉरिटीज़ में आएंगी, ठीक है। So linguistic and cultural minorities are also included in this provision. मतलब जो माइनॉरिटी राइट दिया गया है आर्टिकल नंबर 29 एंड आर्टिकल नंबर 30 में, वहाँ पे माइनॉरिटी का मतलब religion as well as language and culture भी है, ठीक, इसको ध्यान रखिएगा। अब माइनॉरिटीज़ क्या होती हैं, तो यहाँ पे बताया गया है ये ऐसे ग्रुप्स हैं जिनकी कॉमन लैंग्वेज होगी। मान लो ये पर्टिकुलर ये एरिया है, ठीक है, यहाँ पर एक छोटा सा ग्रुप है, इस ग्रुप की लैंग्वेज कॉमन होगी या तो रिलीजन कॉमन होगा या फिर ये पर्टिकुलर पार्ट में होंगे पूरी कंट्री के, मतलब ये पूरी कंट्री है और ये कंट्री के सिर्फ इतने ही पार्ट में मिल रहे हैं, मतलब यहाँ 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 नहीं है, ये यहाँ इनकी एब्सेंस है, तो ये क्या कहलाएंगे, माइनॉरिटी में, ठीक। और they are outnumbered by some other social sections, और उनको क्या किया जाता है, आउटनंबर्ड किया जाता है एक तरीके से अदर सोशल सेक्शंस के द्वारा, ठीक, क्लियर हुआ। आगे बढ़ें। अब यहाँ पे हमें ये बताया गया है ऐसी कम्युनिटीज़ का अपना कल्चर होता है, अपनी लैंग्वेज होती है, अपनी ही स्क्रिप्ट होती है और उनके पास राइट है कि इन लैंग्वेज, कल्चर, स्क्रिप्ट को वो कंजर्व करके रखें और इन्हें डेवलप करें, ठीक। जितने भी माइनॉरिटीज़ रिलीजियस या लिंग्विस्टिक हैं वो अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सेटअप कर सकती हैं ताकि उन्हें मेंटेन करने के साथ साथ डेवलप भी कर सकें और एक्सप्लोर भी कर सकें। और ऐसा करने से वो क्या करेंगे, तो अपने कल्चर को प्रिजर्व करेंगे, डेवलप करेंगे, जो मैं अभी मैंने आपको बताया। अब आपसे ये पूछा, अगर क्वेश्चन में पूछ लिया गया कि एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस क्यों सेटअप करने चाहिए माइनॉरिटीज़ को, तो यहाँ पे सिर्फ हम यही बताएंगे कि वो अपने कल्चर को प्रिजर्व करने के लिए, डेवलप करने के लिए ऐसा करें। और क्योंकि डाइवर्सिटी हमारी स्ट्रेंथ है तो Indian Constitution ने उन्हें ये राइट दिया है कि ये डाइवर्सिटी हमेशा बनी रहे। देखो, अगर मेजॉरिटी के कल्चर को माइनॉरिटी अडॉप्ट कर भी लेगी तो माइनॉरिटी पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगी, तो डाइवर्सिटी भी नहीं रहेगी। और इंडिया किस चीज़ के लिए जाना जाता है, डाइवर्सिटी, यूनिटी इन डाइवर्सिटी, ठीक। तो इसलिए कहा गया है कि हर एक चीज़ को हम ध्यान रखेंगे, मेंटेन करेंगे, डेवलप करेंगे, ठीक। तो यहाँ पे वैसे ही स्टार्टिंग में आर्टिकल नंबर 14 से 18 तक हमने राइट टू इक्वालिटी की बात कर दी थी। तो हमारे लिए इक्वालिटी का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ जो लार्ज सेक्शन ऑफ ग्रुप्स हैं उन्हीं के लिए समानता हो, इवन जो स्मॉल सेक्शंस ऑफ ग्रुप हैं उन्हें भी हमें इक्वालिटी प्रोवाइड करनी है और इस बेसिस पर हम उनको cultural and educational rights provide करते हैं। अब बात ये आती है कि गवर्नमेंट इस टाइम पर क्या करेगी। जैसा मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था, तो government will not, while grant, granting aid to educational institutions, discriminate against any educational institution on the basis that is under the management of minority community. अब मान लीजिए गवर्नमेंट क्या कर रही है, कुछ हेल्प कर रही है, फाइनेंशियली सपोर्ट कर रही है सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को, लेकिन गवर्नमेंट को पता चला कि एक इंस्टीट्यूशन तो माइनॉरिटी कम्युनिटी के द्वारा सेटअप किया गया है, तो यहाँ पर गवर्नमेंट क्या करेगी, तो ये कह रहे हैं कॉन्स्टिट्यूशन में बताया गया है कि गवर्नमेंट डिस्क्रिमिनेट नहीं करेगी कि ये तो हम नहीं, मान लीजिए ऐसे देखो इजी एग्जांपल से समझो, सपोज ये पांच एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस हैं, ठीक, इन्हें गवर्नमेंट मैनेज करती है, इन्हें भी गवर्नमेंट, इन्हें भी गवर्नमेंट, इन्हें भी गवर्नमेंट, ठीक, बट इस इंस्टीट्यूशन को माइनॉरिटी कम्युनिटी मैनेज करती है। अब गवर्नमेंट ने इन्हें तो फंडिंग कर दी, इन्हें भी फंडिंग कर दी, इन्हें भी फंडिंग कर दी, इन्हें भी कर दी। यहाँ पे गवर्नमेंट को फंडिंग करनी ही पड़ेगी, क्योंकि अगर फंडिंग नहीं की जा रही है इस बेस पे कि ये माइनॉरिटी कम्युनिटी मैनेज कर रहा है, तो ये डिस्क्रिमिनेशन होगा और ये fundamental rights का वायलेशन होगा। तो आर्टिकल नंबर 30 के तहत ये एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन सेटअप किया गया है डेवलप करने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए माइनॉरिटीज़ को, एक तरीके से उनके राइट्स को। तो यहाँ पे गवर्नमेंट को इस पे फंडिंग करनी पड़ेगी, हमें ये सेक्शन ये बताता है, ठीक। तो क्लियर हुआ। अब यहाँ पे हमें एक पॉइंट दिया गया है और ये बताया गया है a heavy responsibility would be cast on the majority to see that in fact the minorities feel secure. यहाँ पे बताया गया है कि मेजॉरिटी जो है उन पर ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी देनी चाहिए ताकि माइनॉरिटीज़ यहाँ पर सिक्योर फील करें। माइनॉरिटीज़ के लिए सिर्फ एक ही सेफ्टी लाइज करती है कि माइनॉरिटीज़ के लिए सेफ्टी कहाँ पर होगी, तो वहाँ पर होगी जहाँ पर सेक्युलर स्टेट है, क्योंकि सेक्युलर स्टेट वो स्टेट होता है जो किसी भी रिलीजन में डिस्क्रिमिनेशन नहीं करता है, इंटरफेयर नहीं करता है और हर एक रिलीजन को इक्वल इंपॉर्टेंस देता है, चाहे वो मेजॉरिटी में हो चाहे माइनॉरिटी में हो। The majority community should not boast of their national outlook. तो यहाँ पे एक आ गया है कि मेजॉरिटी कम्युनिटी नेशनल आउटलुक को बूस्ट ना करे और यहाँ से माइनॉरिटी के रिलीजन को भी समझे, ठीक, क्लियर हुआ। और इसी के साथ आज का हमारा सेशन यहीं एंड होता है। तो ये थे हमारे cultural and educational rights. I hope आप सभी को समझ आ चुके होंगे। अगर कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन आप लोगों के लिए ही है। और अगर आज का सेशन आपको अच्छा लगा है तो आप हमारे चैनल Step Up Academy को please like, share and subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.